परिषदीय विद्यालयों में अध्ययनरत बच्चों का इन 48 प्रश्नों के आधार पर शिक्षकों द्वारा जानकारी उपलब्ध करवाई जानी है। आइए जानते हैं क्या है ये प्रश्न और इस संबंध में क्या है निर्देश। आपको स्क्रीन पर एक पत्र दिख रहा होगा। इस पत्र के प्रेषक हैं मनोविज्ञानशाला उत्तर प्रदेश के निदेशक और यह पत्र समस्त जनपदों के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी गण को पंद्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कि पंद्रह नवंबर दो हज़ार बाईस को प्रेषित किया गया है। इस पत्र का विषय है परिषदीय विद्यालयों में अध्ययनरत विद्यार्थियों के मानसिक स्वास्थ्य के आकलन हेतु शिक्षक ऑब्लिक शिक्षिकाओं से विद्यार्थियों से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराने के संबंध में, यानी कि परिषदीय विद्यालयों में अध्ययनरत जितने भी बच्चे हैं उनके मानसिक स्वास्थ्य की जानकारी के लिए संबंधित विद्यालय के शिक्षक और शिक्षिकाओं से उस विद्यालय के जो बच्चे हैं उनकी जानकारी उपलब्ध कराने के निर्देश हैं। इस पत्र में आगे लिखा गया है कि महोदय, कृपया महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय लखनऊ के पत्रांक संख्या के अनुपालन में मनोविज्ञानशाला द्वारा परिषदीय विद्यालयों में अध्ययनरत विद्यार्थियों के मानसिक स्वास्थ्य के आकलन हेतु परीक्षण निर्माण किया जाना है, जिसके अंतर्गत परिषदीय विद्यालयों के शिक्षक ऑब्लिक शिक्षिकाओं द्वारा विद्यार्थियों से संबंधित जानकारी अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करके प्रदत्त संग्रह किया जाना है। स्पष्ट है कि परिषदीय विद्यालयों में अध्ययनरत जितने भी बच्चे हैं उन बच्चों के स्वास्थ्य परीक्षण के लिए एक आकलन प्रपत्र बनाया गया है और उस विद्यालय के शिक्षक ऑब्लिक शिक्षिकाओं द्वारा विद्यार्थियों से संबंधित जो जानकारियां हैं उन प्रश्नों के आधार पर उनकी जो प्रतिक्रिया है उस आकलन प्रपत्र पर संग्रहित किया जाना है। इसमें आगे लिखा है, उक्त के संबंध में आप अपने जनपद के खंड शिक्षा अधिकारियों एवं प्रधानाध्यापकों को परीक्षण निर्माण के अंतर्गत प्रदत्त संग्रह में सहयोग हेतु आदेशित ऑब्लिक निर्देशित करने का कष्ट करें, जिससे प्रदत्त संग्रह का कार्य शीघ्रता शीघ्र समय से किया जा सके। और इसके लिए समस्त जनपदों के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को निर्देशित किया गया है कि वो अपने अंतर्गत आने वाले सभी खंड शिक्षा अधिकारियों को निर्देशित करें और वो अपने प्रधानाध्यापकों को निर्देशित करें कि ये जो परीक्षण है इसके बारे में उनको जानकारी दें, ताकि यह जो कार्य है वो शीघ्र अतिशीघ्र संपन्न हो सके। अब देखिए, इस पत्र में जब आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर मनोविज्ञान एवं निर्देशन विभाग मनोविज्ञानशाला उत्तर प्रदेश प्रयागराज के द्वारा जो परीक्षण प्रपत्र बनाया गया है उसमें जो पहला पेज है उसमें ये लिखा गया है कि यह सर्वेक्षण परिषदीय विद्यालयों में अध्ययनरत विद्यार्थियों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए किया जा रहा है। अगले दो पृष्ठ में कुछ कथन दिए गए हैं जिस पर आपको अपनी प्रतिक्रिया देनी है। आपके द्वारा दिए गए उत्तर पूर्णतया गोपनीय रखे जाएंगे तथा इसका प्रयोग केवल अध्ययन कार्य के लिए किया जाएगा। आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि विद्यार्थियों से संबंधित जो सूचनाएं संग्रहित की जाएंगी वो पूर्णतया गोपनीय होंगी और इसका कार्य केवल शैक्षणिक कार्य के लिए किया जाएगा।
अब देखिए, जिस भी बच्चे का आप परीक्षण कर रहे हैं उससे संबंधित सूचनाएं आपको दर्ज करनी है, जैसे बच्चे की कक्षा, बच्चे का उम्र, लिंग पुरुष है या महिला, क्षेत्र कैसा है, शहरी, ग्रामीण या कस्बा है, परिवार का प्रकार कैसा है, संयुक्त या एकांकी, माता जीवित है या नहीं, हाँ या ना में उत्तर देना है, और पिता जीवित हैं या नहीं, हाँ ना में उत्तर देना है। देखिए, यहाँ पर बच्चे का नाम का ऑप्शन नहीं है, तो जहाँ पर विद्यार्थी के संदर्भ में सूचना है इसके ठीक सामने आप बच्चे का नाम लिख सकते हैं। इसके बाद है शिक्षक ऑब्लिक शिक्षिका के संदर्भ में सूचना कि जो भी शिक्षक या शिक्षिका बच्चों का आकलन कर रहे हैं उनके बारे में यहाँ पर जानकारी अंकित करनी है। सबसे पहले शिक्षक ऑब्लिक शिक्षिका का नाम, फिर विद्यालय का नाम, फिर मोबाइल नंबर और फिर दिनांक। नीचे है सहमति पत्र। मैंने ऊपर लिखे गए निर्देशों को भली भांति पढ़ लिया है। मैं इस अध्ययन में स्वेच्छा से भाग लेने हेतु अपनी सहमति देता ऑब्लिक देती हूँ। और यहाँ पर बच्चे का हस्ताक्षर, बच्चे का नाम और यहाँ पर बच्चे का पता लिखा जाएगा। इसके बाद जब आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको वो 48 प्रश्न दिखेंगे जिनके आधार पर बच्चों का परीक्षण किया जाना है। आपको यहाँ पर सबसे पहला जो कॉलम है वो क्रम संख्या का, दूसरा कथन, यानी कि जिस प्रश्न के आधार पर बच्चे का आकलन किया जाना है वो कथन के अंतर्गत है। और इसके बाद आपको यहाँ पर पांच ऑप्शन मिलेंगे। जैसे यहाँ पर पहला प्रश्न है कि अपनी क्षमता से भली भांति परिचित है। आपको ये देखना है कि जो बच्चा है उसकी जो भी क्षमता है उसको भली भांति अगर उसको जानता है तो आपको यहाँ पर पांच ऑप्शंस दिए गए हैं उसके सामने। आपको जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा उस पर टिक करना होगा। अगर आप पूर्णतया असहमत हैं तो आपको पहले वाले कॉलम में टिक करना है। अगर आप असहमत हैं तो आपको दूसरे वाले कॉलम में टिक करना है। अगर तटस्थ हैं, यानी कि आपको लगता है कि बच्चा कुछ कुछ अपनी क्षमता को जानता है लेकिन पूर्णतया अपनी क्षमता से परिचित नहीं है, तो आपको तटस्थ वाले कॉलम में टिक करना है। अगर आप सहमत हैं तो आपको चौथे वाले कॉलम में टिक करना है और अगर आप पूर्णतया असहमत हैं तो आपको लास्ट वाले कॉलम में टिक करना है। इसी तरह से यहाँ पर जब आप आगे बढ़ेंगे तो आपको कुल 48 प्रश्न मिलेंगे। इन 48 प्रश्नों के आधार पर आपको इन पांचों ऑप्शंस में जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा उस पर टिक करना होगा। तो इस तरह से जो पहला बच्चा होगा उसका जो परीक्षण होगा वो कंप्लीट होगा। ठीक इसी तरह से जो कक्षा में बाकी बच्चे हैं उनका भी आपको परीक्षण करना है और इस तरह से विद्यालय के समस्त बच्चों का परीक्षण किया जाना है। और ये जो डेटा है वो आपको अपने विद्यालय में संग्रहित भी करना है। तो हम आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी आप तक साझा की गई ये आपके लिए उपयोगी होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और इंपॉर्टेंट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आपको प्रॉपरली मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।